तो आज हम आपको बताने वाले हैं gehu ke aate ki barfi बनाने का बहुत ही आसान तरीका। आप इसको गेहूँ के आटे की मिठाई भी बोल सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, खाने में एक नंबर का लगता है, एकदम लाजवाब। खाते समय कोई यकीन नहीं कर पाएगा कि ये गेहूं के आटे का है, मुंह में जाते ही घुल जाएगा। तो ऐसा ही बनाने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए गेहूँ का आटा। तो मैं आपको बता दूं, गेहूं का आटा मैंने लिया था, उसको अच्छे से किसी बारीक वाले कपड़े से छान लिया है और नापा है मैंने इस कटोरे से, डेढ़ कटोरा मैंने लिया है गेहूं का आटा। आप अपने हिसाब से गेहूं का आटा ले सकते हैं। अब इसको चला के हमें हल्की सी भून लेना है। तो हल्की सी भूनने से क्या होता है ना, इसमें खुशबू भी बहुत ही अच्छा आता है, एकदम सोना सोना, और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो पहले इसको अच्छे से भून लें। ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से लगातार इसको चलाते रहना है। उसके बाद हमें इसमें डालना है घी। तो मैं आपको बता दूं, घी डालेंगे तो peda जो है, barfi बोलें या peda बोलें या गेहूं के आटे का मिठाई बोलें, अगर इसमें घी आप डालेंगे तो बहुत ही टेस्टी लगेगा। अगर घी नहीं है तो आप इसमें रिफाइन भी डाल सकते हैं। रिफाइन डाल दे, उसको अच्छे से भुने। तो देखिए उस कटोरे से, जो कटोरा मैंने लिया था उसी से एक कटोरा मैंने घी भी निकाल लिया था। लगभग चार चम्मच ये घी था। इसमें डालने के बाद अच्छे से इसको चला के मिला लें। और ध्यान रखना है, गैस को हाई फ्लेम नहीं करना है, मीडियम फ्लेम पे इसको भुनना है। तो यहाँ पे देखिए कितने अच्छे से मिक्स हो गया है। और चम्मच चलाते रहें, उसके बाद चम्मच को इसमें दबाते रहें। उससे क्या होगा ना, गेहूं में जैसे गोला बन जाता है ना, और उसके अंदर कांच ही रह जाता है। तो इस तरीके से चलाते रहेंगे, दबाते रहेंगे तो बहुत ही अच्छे से फ्राई हो जाएगा। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, बहुत ही अच्छे से इसमें से खुशबू आ रहा है। घी होता है ना, उसका भी खुशबू, और ये जो गेहूं का आटा है ना, भूनते समय बहुत ही अच्छा खुशबू आता है। और ये देखिए इस तरीके से आपको दबाते रहना है और इसको चलाते रहना है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, आटा जो है भुन गया है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे नारियल का बुरादा, इसको कोबरा भी बोला जाता है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, इसको मैंने घर पे ही बनाया है, क्योंकि मार्केट से जो आता है ना, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है, उसका टेस्ट भी नहीं अच्छा लगता है। और इसको मैंने घर पे ही बनाया है क्योंकि इसमें जो है ना, तेल भी निकलता है और इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आता है। आपको बस क्या करना है, नारियल लेना है, उसको कोबरा भी मतलब बोला जाता है, उसको आपको छिलका निकाल के ग्राइंडर से कद्दूकस कर लेना है या मिक्सी जार में पीस सकते हैं उसको छोटे-छोटे टुकड़ों में करके। अब यहाँ पे देखिए हमें डालना है चीनी। तो चीनी मैंने लिया है। तो जिस कटोरे से मैंने गेहूं का आटा लिया था डेढ़ कटोरा, उसी कटोरे से मैंने लिया है चीनी। चीनी को मैंने पीसा है, मिक्सी जार में पीस लेना है बस, उसके बाद इसमें डालना है। और यहाँ पे देखिए चीनी डालने के बाद गैस को पहले से मैंने मीडियम रखा है, अब भी मीडियम ही रखना है, हाई फ्लेम नहीं करना है। इसको लगातार इस तरीके से चला लें।
तो इस तरीके से चला लेने से क्या होगा ना, चीनी जो है इसमें अच्छे से घुल मिल जाएगा और जो नारियल का बुरादा है ना वो भी बहुत ही अच्छा लगेगा इसमें, उसका टेस्ट भी। और ये देखिए चीनी को मिलाने के बाद इसमें क्या करना है, थोड़ा थोड़ा हल्की हल्की पानी आपको हाथों से इसमें डालना है। ये नहीं कि गिलास से कटोरी से हम इसमें पानी डालें, बस हाथों में ले लेना है। इसके ऊपर हल्की हल्की जैसे पानी का फुहारा होता है ना, ऐसे आपको देना है। उसके बाद इसको चला लें यहाँ पे देखिए इस तरीके से। आप चाहे ना तो इसमें दूध भी डाल सकते हैं। जिस तरह मैंने पानी का फुहारा दिया है ना अभी, उसी तरह से आप दूध को अच्छे से गर्म करके ठंडा करके इसमें डाल सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बनेगा। और यहाँ पे देखिए पहले भी मैंने पानी डाला और अब भी हल्की हल्की पानी डालेंगे बस। अब इससे ज़्यादा हमें इसमें पानी नहीं डालना है। तो इसको इस तरीके से लगातार चला लें। गैस को अभी मैंने बंद नहीं किया है, बंद करेंगे तो हम आपको बता देंगे। बस एक मिनट के लिए इसको और चलाते रहना है और अच्छे से इसको पका लें ताकि जो पानी मैंने अभी डाला है ना अच्छे से पक जाए। ऐसे ज़्यादा पानी मैंने नहीं डाला है, बस फुहारा डाला है ताकि चीनी और ये जो आटा है ना अच्छे से एक में मिक्स हो जाए। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गया है और ये हो गया है जमने का लायक। अब हम क्या करेंगे, यहीं पे गैस को बंद कर देंगे। और गैस को बंद करने के बाद देखिए पहले से मैंने थाली में घी पोत के रखा हुआ है, सभी को हमें इसमें डाल देना है। उसके बाद इसको हाथों से अच्छे से थपथपा लेना है ताकि अच्छे से जम जाए। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, मैं थाली में इसको जमा रही हूँ। अगर आपके पास प्लास्टिक का हो या स्टील का चरकोर वाला, तो उसमें अगर आप जमाएंगे तो बहुत ही अच्छा जमेगा। और जमेगा तो लेकिन कटेगा भी बहुत ही अच्छा, एकदम Barfi जैसा। आप अगर आपके पास बटर पेपर है तो आप नीचे रख सकते हैं। इसमें तो मैंने घी लगाया है, ऐसे ही बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। और देखिए थोड़ा सा और हम इसमें घी लगा लेते हैं ऊपर से, ताकि अच्छे से बराबर हो जाए। तो क्या आप बस देख रहे हैं या आप अंदाज़ा लगा सकते हैं इसको कि ये Barfi है गेहूं का आटे का या असली Barfi? ये देखिए आप ऐसे कमेंट में लिख के बता सकते हैं आपको क्या लगता है। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा सा मैंने नारियल का बुरादा बचा लिया है, ऊपर से डाल देंगे दोस्तों, बहुत ही अच्छा लगता है। और ये यहाँ पे हमें क्या करना है, इस तरीके से दबा देना है। ये देखिए थाली से हम इसको दबाएंगे ताकि एक ही बार में अच्छे से चिपक जाए। थाली को मैंने अच्छे से पहले से ही धो के रखा हुआ था और उसको मैंने पोंछ लिया है ताकि पानी ना लगने पाए। और यहाँ पे देखिए ये बहुत ही अच्छे से चिपक गया है, हमें हाथों में नहीं लगाना है, नहीं तो नारियल का जो भी तेल होता है ना सब आ जाएगा हमारे हाथों में, क्योंकि अभी गर्म है। तो देखिए थोड़ा सा हल्का सा ठंडी हो गया है, उसके बाद हम इसको कट कर लेंगे। अगर एकदम जम जाएगा तो काटने में थोड़ा सा दिक्कत होगा, लेकिन ऐसे भी कट जाएगा। ये देखिए कितना अच्छे से कट रहा है। इसको हम Barfi का शेप देंगे। आपको जो भी इच्छा करे चरकुर में या छोटे-छोटे टुकड़ों में आप इसको कर सकते हैं।
तो यहाँ पे देखिए सभी को मैंने इस तरीके से कट कर लिया है। ये देखिए अब इसको हमें क्या करना है, इसी तरह से छोड़ देना है। तो दोस्तों आप इसको फ्रिज में भी रख सकते हैं जमाने के लिए, या आप पंखे के नीचे रख सकते हैं, या आप ऐसे ही फ्रेश जगह पे रख सकते हैं, लेकिन इसको थोड़ा सा कवर कर दीजिएगा, नहीं तो ऊपर से कुछ पड़ सकता है। तो इसी तरह से हम इसको छोड़ देते हैं। अब यहाँ पे देखिए आधी घंटा मैंने छोड़ दिया था ताकि ठंडा हो जाए और ये बहुत ही अच्छे से जम गया है। आप लोग देख सकते हैं, मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि अगर आपके पास कोई भी चीज़ चरकोर है तो आप उसमें जमा लीजिए ताकि अगल-बगल में थोड़ा सा टूटे फूटेगा नहीं। और यहाँ पे देखिए कट किया था मैंने, लेकिन जमने की वजह से थोड़ा टाइट हो गया है, तो इसको हल्की हल्की हम जगह को इस तरीके से बना लेते हैं ताकि हमारा गेहूँ का आटे का जो barfi है ना वो बहुत ही आसानी से निकल जाए। ये देखिए दोस्तों, देख के कोई नहीं बोलेगा कि ये गेहूं का आटे का barfi है, सब लोग कहेंगे ना ये असली barfi है। हमारे घर तो ऐसा हो गया था ना, कोई मेहमान भी नहीं आया था और देखने वाला हर कोई बोल रहा था कि ये कौन लेके आया है barfi. <laughs> लेकिन मैंने तो घर पे ही बनाया था ना। और खाने में दोस्तों बहुत ही अच्छा लगता है, एकदम लाजवाब बन के तैयार होता है और झटपट में बन जाता है। थोड़ा सा भी कोई डरने की बात नहीं है कि बन पाएगा कि नहीं, लेकिन बहुत ही जल्दी से बन जाएगा। जिस तरह मैंने आपको बताया ना, बस उसी तरह से बनाएंगे ना तो बहुत ही अच्छे से बन जाएगा। और हाँ दोस्तों, मुझे आप लोगों से एक बात कहनी है, अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और हाँ, हमें कमेंट में लिख के ज़रूर बताइएगा कि ये गेहूं का आटे का barfi banane ka tarika आपको कैसा लगा। तो चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया।